Hello everyone, welcome to this video. और मेरा नाम है Aman Trivedi और ये हमारी vocabulary की नई सीरीज़ है जिसमें हम लोग vocabulary पढ़ रहे हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम की, यानी SSC CGL 2022 के टीयर वन के एग्जाम में और टीयर टू के एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस हमारे सिनोनिम्स के आए हैं वो उनका डिस्कशन हम लोग इस video में कर रहे हैं और video सीरीज़ में कर रहे हैं। पिछले पांच video ऑलरेडी बन चुके हैं जो कि आप लोगों ने शायद देख लिए होंगे, नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिए। अगर आप कंप्लीट बैच ज्वाइन करना चाहते हैं एसएससी की तैयारी के लिए तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। ये ऑफिसर्स बैच है, इसमें मैथ्स, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग चारों ही सब्जेक्ट का कंप्लीट कवरेज आपको एक जगह पर मिल जाता है। तो अगर आप कंप्लीट एसएससी की तैयारी rbe के साथ करना चाहते हैं तो ये बैच आपके लिए है। इसके अलावा if you want to learn GS in English where the medium of communication will be in English, if you are from a non-Hindi speaking state where the native language is not Hindi, you can join this batch. In this batch, complete everything will be in English and the medium of communication, PDFs, everything will be in English only. And अगर आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं जीएस तो जीएस के लिए ये बैच है जिसमें आपको ये टीचर्स आपको पढ़ाते हैं और आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। द्रोणाचार्य 2.0 बैच है आपका, ये इसमें एनरोल कर सकते हैं। This is a very important batch. Batch आपका अगर आप रीजनिंग प्लस मैथ्स का कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो ये बैच आपके लिए हो जाता है। और if you want to learn again English <coughs> in English, if you are again your native language is not Hindi, you want to enroll in this, you can enroll in this batch if you want to prepare English for your upcoming examination. और यदि आप हिंदी में ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये बैच है जिसमें जिस प्रकार ये video रिकॉर्ड किया जा रहा है इसी प्रकार मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन इसमें रहता है। सारी चीज़ें आपको इस बैच में मिल जाती हैं। तो एसएससी की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए ये बैच आप एनरोल कर सकते हैं। <clears throat> अगर आपने टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं और rbe के टेलीग्राम चैनल पे आप नहीं है, तो ये तो काफ़ी मतलब ऑर्थो ये काफ़ी ऑक्सीमोरॉनिक चीज़ है। तो ज्वाइन कर लो टेलीग्राम बैच। और अगर आप हमारे कोर्स को वेबसाइट से एक्सेस करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर video की पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है तो आप ऐप ओपन करिए, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, पेड क्लासेस में जाइएगा, वहाँ पे आपको कंप्लीट इंग्लिश का जो एसएससी एग्जाम का बैच दिखेगा, यहाँ से आप व्यू डिटेल्स में जाइए और इसके अलावा आपको यहाँ पर एक चैप्टर मिलेगा प्रीवियस ईयर vocabulary का। इस vocabulary के जस्ट नीचे एक चैप्टर मिलेगा प्रीवियस ईयर vocabulary का, उसमें आप video के सारे वीडियोस एक्सेस कर सकते हैं और पीडीएफ एक्सेस कर सकते हैं। ये चैप्टर फ्री है हमारे लिए, ठीक है। तो vocabulary का भंडार इस पर्टिकुलर video सीरीज में हम पढ़ रहे हैं, प्रीवियस ईयर vocabulary. तो पिछले video में जो vocabulary पढ़ी है एक बार इसका क्विक रिवीजन करते हैं। एरेनियस पढ़ा था, एरेनियस हमने बताया था मैंने आपको, ल्यूसिड लिम्पिड क्लियर बताया था मैंने आपको, lucid limpid clear, obscure hazy, vague hazy, unclear, inaccurate इसका आंसर बताया था मैंने आपको।
इंस्टिल मतलब होता है इम्पार्ट करना, इम्प्लांट करना, इम्ब्यू करना, किसी को जानकारी देना, इनकलकेट करना। ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ाई थी। Inculcate, implant, fix, ingrain, infuse, impress, imbue, inspire, infuse, inculcate, ये सारी हमने सिनोनिम्स देखे थे। इसके बाद मैंने आपको वेवरिंग बताया, वेवरिंग मैंने कांपना बताया, <clears throat> फ्लक्चुएटिंग इसका आंसर हो जाता है, ठीक है। वेवरिंग है तो का, कांपना बताया था मैंने आपको इसका answer. Flicker, quiver, tremble, twinkle, glimmer, wink, blink, ये सारे सिनोनिम हमने देखे थे। साथ ही साथ मैंने आपको इसका आंसर इनडिसाइसिव होना भी बताया था। तो dilly dally, shilly shally, blow hot and cold, sit on the fence, ये भी इसके सिनोनिम हो जाते हैं। Equivocate, vacillate, fluctuate, hesitate, indecisive, dither, ये भी हो जाता है। इसके अलावा एम्प्टी का अर्थ हमने वैकेंट की बात करी थी, एम्प्टी वाइड हो जाता है। मैंने आपको शुरुआत के video में वाइड के सिनोनिम हमने पढ़े हैं, वहां पे एम्प्टी भी आ जाएगा। अबंडेंट, प्लेंटीफुल, बाउंटीफुल, प्रचुर मात्रा में, एम्पल अमाउंट में होता है। इंटरमिटेंट, छिटपुट बारिश होता है। Sporadic rainfall, incessant rainfall, cats and dogs, आपकी लगातार बारिश होना। प्रोलॉन्ग्ड इलनेस मतलब लंबी बीमारी। रेक्यूपरेट मतलब बीमारी से उभरना, साइक्लोनिक नहीं होगा, ठीक है। तो अबंडेंट मतलब प्रचुर मात्रा में, plentiful, bountiful, copious, profuse, rich, lavish, liberal, generous, bountiful, large, overflowing, super abundant, inexhaustible, opulent, prolific, teeming, in plenty हो जाता है। इसके अलावा ईगर के अर्थ हमने कई सारे अर्थ देखे थे। ईगर का एक अर्थ हमने एक्सिलरेट यानी खुश होना भी देखा था, थ्रिल होना, एक्साइट होना, इंटॉक्सिकेट होना, बहुत ज़्यादा एनिमेट होना, एनर्जाइज होना, इन्विगोरेट होना, स्टिमुलेट होना, ये सारे सिनोनिम हमने देखे थे। साथ ही साथ ईगर का अर्थ keen, enthusiastic, fervent, avid, fervid, ardent, zealous, passionate, ये भी हमने पढ़े थे। एंक्शियस भी हो जाना इसका सिनोनिम हो जाता है, anxious, impatient, waiting, yearning, aching, thirsty, ये भी सिनोनिम हमने देखे थे। कंसील्ड मतलब छुपाना बताया था मैंने आपको, तो डिस्गाइज यहाँ पर आंसर हो जाता है। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज इडियम बताया था, जिसका मतलब होता है कि कुछ ऐसा जो आपने सोचा था कि बुरा होगा बट अच्छा हो जाए, और disguise in the guise of या डिस्गाइज वन सेल्फ मतलब भेष बदल कर आना भी होता है, ठीक है। Hide, cover up, disguise, dissemble, shroud, sweep under the carpet, ये छुपाना किसी चीज को, keep a lid on something, keep under one's hat, suppress, repress, bottle up, keep dark, hush up, mask, veil, keep secret, disguise, camouflage, mask, cloak, mantle, ये सारे हमने पढ़े थे, ठीक है। Camouflage, conceal, frugal, thrifty, miser, parsimonious, economical, abstinent, austere, ascetic, non indulgent, self discipline, Spartan, और unlike, nun like, monk like, monastic, monkish, miserly, niggardly, scrimping, penny pincher, इसके अलावा क्लोज फिस्टेड, ये सिनोनिम हमने यहाँ पर देखे थे। मिएगर, स्कैंटी, पाल्ट्री, सम स्किम्पी, इनसफिशिएंट, ये भी हमने पढ़ा था। अच्छा, ये जितने भी हैं ये सारे के सारे अबंडेंट वालों के एंटोनिम भी हो सकते हैं, क्योंकि अबंडेंट मतलब प्रचुर मात्रा में, ये जितने भी हैं इनका मतलब है कम अमाउंट, ठीक है। इम्प्रूडेंट मतलब होता है not unwise, injudicious, misguided, ill advised.
डिमोलिश करना, किसी चीज को तहस नहस करना, रून करना, कॉम्प्रिहेंसिवली रिफ्यूट टू किसी चीज को नॉक डाउन करना, pull down, tear down, raze, raze to ground, reduce to ruins, bulldoze, break, topple, blow up, obliterate, annihilate, eradicate, wipe off the face, wipe off the map. इसके अलावा किसी चीज को डिस्ट्रॉय करना भी इसका आंसर था, destroy, wreck, put an end to, smash, squash. इसके अलावा स्क्वेल्च, रिफ्यूट, डिस्प्रूव। इसके अलावा किसी को बुरी तरीके से हराना, defeat utterly, drub somebody, overwhelm, hammer, clobber, thrash, destroy, pulverise, annihilate, wipe the floor with, ये सारे सिनोनिम हमने इसके देखे थे। कैलामिटी, कैटास्ट्रोफ, डिवास्टेटिंग, ट्रेजेडी, कैलामिटी, ये सारे सिनोनिम हमने इसके देख लिए थे। एंगर, रेत, फ्यूरी, गुस्से के लिए था, passion, outrage, spleen, temper, savagery, fierceness, like fury, virago, ये जितनी भी थी महिलाओं के लिए है कि गुस्सैल महिला, virago, vixen, hellcat, termagant, spitfire, vixen, shrew, hag, harridan, dragon, gorgon, ogress, हाप, ये सारे सिनोनिम हमने देख लिए थे। इसके बाद में एनकाउंटर मतलब मीट होना, अचानक से मिलना किसी के लिए, ये सिनोनिम हमने बताया था इसका। Unexpectedly stumble into, bump into, stumble across, run across, meet by chance, experience, confront, accost, oppose, ये देखे था। इसके अलावा रेंडेवू मैंने मिलने का अड्डा बताया था, किसी से कहीं पे मिलना अचानक से, किसी किसी से मिलना प्लान करके या मिलने का अड्डा, ये सारे वर्ड्स मैंने देखे, हमने देखे थे, ये फ्रेंच वर्ड था। तो ये तो था पिछले video का रिवीजन। रिवीजन इसलिए जरूरी है क्योंकि याद हो जाए, ठीक है। जो पिछले पढ़ा है ये आप भी आदत बनाइए, जब भी आप नई vocab याद करने बैठिए तो जो सुबह याद की थी या थी या जो पहले याद की थी उसका एक बार क्विक रिवीजन जरूर कर लो, भले ही उसमें थोड़ा समय लग जाए, लेकिन जो आप कहते हो ना भूल जाते हैं, वो भूलने की आदत छूट जाएगी आपकी, ठीक है। अगला वर्ड है, क्वेश्चन है, the foreign company is chary of investing in Africa. तीन वर्ड ध्यान रखिए, मैं बोलूंगा एक साथ, बोलिएगा मेरे साथ, क्या? वेरी चेरी कॉशियस, क्या? वेरी चेरी कॉशियस, तीन वर्ड ध्यान रखो, वेरी चेरी कॉशियस। क्या बोलोगे फिर से? वेरी चेरी कॉशियस। इन तीनों में से कोई भी आपके सामने आएगा, आपके दिमाग में तीनों वर्ड आने चाहिए, very chary cautious, very chary cautious, very chary cautious, very chary cautious. Answer हो गया हमारा कॉशियस। फर्वेंट, जील, जेस्ट, उत्साह, फर्वर, बायंट होता है, ये आंसर नहीं होगा इसका। कॉन्फिडेंट मतलब जो बहुत, जिसमें आत्मविश्वास से भर, भरपूर है। कीन, ईगर, एंथुजियास्टिक, एंक्शियस, हमने अभी सारे वर्ड पढ़े हैं। कीन का एक्सेलरेट, खुश होना, हैप्पी होना, जॉली, एबिलिएंट, वो भी पढ़ा था। इसके अलावा कीन का बहुत एंक्शियस होना भी पढ़ा था हमने, इसके सिनोनिम सारे देखे हुए हैं। इसके अलावा तो आंसर हो जाता है कॉशियस, चैरी के आंसर हो जाता है। चैरी मतलब क्या होता है? बहुत ही सावधानी पूर्वक कार्य करता है, कॉशियसली और suspiciously reluctant to do something, मतलब आप सावधान हैं, साथ ही साथ आपका मन नहीं कर रहा है। जैसे वो अफ्रीकन कंपनी जो है वो अमेरिकन कंपनी जो है चैरी मतलब वो रिलक्टेंट है। रिलक्टेंट मतलब होता है अनिच्छुक होना, रिलक्टेंट मतलब होता है अनिच्छुक, अनिच्छुक यानी आपका कार्य करने का मन नहीं है, ठीक है, कोई पर्टिकुलर चीज करने का मन नहीं है, तो कॉशियसली आप सावधानी पूर्वक या सस्पिशियसली आपको शक है, इस वजह से आप वह कार्य नहीं करना चाहते हैं, उसे चैरी कहेंगे। She had been chary of telling the whole truth, यानी कि वो पूरा सच बताने से डर रही थी या बच रही थी, वो कंपनी अफ्रीका में इन्वेस्ट करने से बच रही है, ठीक है। सिनोनिम ध्यान रखेंगे, वेरी कॉशियस, सर्कमस्पेक्ट। देखो स्पेक्ट मतलब क्या होता है, स्पेक्ट जो रूट वर्ड है इसका मतलब होता है देखना, ठीक है, इसी से बनता है इंस्पेक्ट। और आप क्या बनना चाहते हो, इंस्पेक्टर। आप क्या बनना चाहते हो, इंस्पेक्टर। इंस्पेक्ट क्या है बच्चों, इंस्पेक्ट है वर्ब। यदि आप किसी वर्ब में ई आर या फिर ओ आर लगाते हैं तो वो क्या बन जाता है बच्चों, वो बन जाता है कॉमन नाउन। तो आप इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं, इंस्पेक्टर क्या है, कॉमन नाउन है। इंस्पेक्ट क्या है, वर्ब है। इंस्पेक्ट मतलब होता है निरीक्षण करना, निरीक्षण करना, और ये हो जाता है निरीक्षक, ठीक है। अब इंस्पेक्ट मतलब देखना, सरकम मतलब चारों तरफ, सरकमस्पेक्ट मतलब देखना अच्छे से, कॉशियस होना, सावधान रहना। Heedful, you, uh, you, we, he did not paid heed to my words, he did not paid heed to my words. तो हीड मतलब होता है ध्यान देना, उसने मेरे शब्दों पर ध्यान नहीं दिया, ठीक है। तो हीडफुल मतलब जो ध्यान दे, केयरफुल है। On one's guard, on one's guard मतलब बहुत ज्यादा सतर्क है, गार्डेड है। माइंडफुल है मतलब दिमाग से काम करता है। वॉचफुल है मतलब देखकर काम करता है। डिस्ट्रस्टफुल है मतलब लोगों पे भरोसा नहीं करता है। मिसट्रस्टफुल है मतलब लोगों पे भरोसा नहीं करता तो शंकित रहता है, डाउटफुल रहता है, स्केप्टिकल रहता है। स्केप्टिक होना मतलब शंकित होना, आपके मन में डाउट रहे तो स्केप्टिकल कहते हैं। सस्पिशियस कह देंगे। ड्यूबियस मतलब भी होता है जो डाउट में रहे। हेजिटेंट है, यदि आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं आ, नहीं आ पा रहा है, आप में संकोच है तो आप कॉन्फिडेंस नहीं, कॉन्फिडेंस क्यों नहीं, क्योंकि शंका है, और शंका क्यों है, क्योंकि आप सावधान हैं, इसलिए हेजिटेंट भी इसका सिनोनिम हो जाता है। रिलक्टेंट मतलब किसी कार्य को करने की इच्छा ना, अनिच्छुक होना, you are reluctant to do that, reluctant भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। डिसइंक्लाइंड है, लोथ मतलब हेट होता है। अब जो चैरी है वो कॉशियस है तो सम, समवेयर हेट का भी भाव आता है, इसलिए ये भी सिनोनिम हो जाता है। एवर्स मतलब भी हेट होता है। वैसे शाय है, नर्वस भी है, एप्रीहेंसिव भी है। एप्रीहेंसिव भी ध्यान रखिएगा, एप्रीहेंसिव मतलब भी होता है I am apprehensive to go there, मतलब मैं वहां पे जाने को लेकर थोड़ा सा शंकित हूं, मुझे डाउट्स हैं वहां को जाने को लेकर। अनईजी है, अफ्रेड है, ये सारे सिनोनिम ध्यान रखेंगे। क्या? Wary, chary, cautious, circumspect, watchful, heedful, on one's guard, guarded, mindful, watchful, distrustful, mistrustful, doubtful, sceptical, suspicious, dubious, hesitant, reluctant, disciplined, uh, disinclined, loath, averse, shy, nervous, apprehensive, uneasy और अफ्रेड। ठीक है, सारे वर्ड्स का मैंने अलग-अलग मीनिंग भी बता दिया है, आपको याद रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। फर्वेंट, यहां पर ऑप्शन में था फर्वेंट हमारे, तो इसको भी डिटेल में पढ़ लेते हैं क्योंकि इस, बहुत बार इससे रिलेटेड वर्ड्स हमारे देखने को मिले हैं, जील, जेस्ट, फर्वर कई बार आ रहे हैं, तो एक बार इनका रिवीजन कर लेते हैं। फर्वेंट मतलब होता है आप में बहुत ही ज्यादा इंटेंसिटी दिख रही है, यानी कि आप बहुत उत्साहित दिख रहे हैं, उत्साह से लबरेज। ठीक है, उत्साह से लबरेज, इसका मीनिंग आप लिख सकते हैं फर्वेंट का, उत्साह से लबरेज, उत्साह से परिपूर्ण, उत्साह से परिपूर्ण, ठीक है, जिसमें खूब सारा उत्साह हो। तो इंपैशन्ड होगा, पैशनेट भी होगा ये व्यक्ति, इंटेंस भी होगा, वेहमेंट भी होगा। He, he, uh, he demanded vehemently, he put his demands vehemently, मतलब पुरजोर तरीके से, पूरी तेजी से। Ardent follower, ardent follower, staunch follower, ardent follower या स्टॉन्च फॉलोअर, पक्का समर्थक, स्टॉन्च फॉलोअर, पक्का समर्थक, ठीक है, जो किसी भी व्यक्ति के, जैसे धोनी का जो पक्का फैन है, तो स्टॉन्च फॉलोअर, आर्डेंट फॉलोअर कह सकते हो। फर्विड, उत्साह से भरा हुआ, सिंसियर, फीलिंग, प्रोफाउंड, मतलब बहुत ज्यादा अंदर से फीलिंग है, डीप सीटेड है, हार्टफेल्ट है, डीपली फेल्ट है। इमोशनल भी होगा ये व्यक्ति, एनिमेटेड मतलब उत्साह से भरपूर है, तो एनिमेटेड और स्पिरिटेड भी होगा। एनिमेटेड का अर्थ खुश होना भी होता है, एंथुजियास्टिक होगा, जीलस होगा, फेनेटिकल होगा। अब फेनेटिक का मतलब देखिए क्या होता है, फेनेटिक का अर्थ, फेनेटिक या फिर फेनेटिक होता है धर्मांध, जो धर्म के आ-, के आड़ में अंधा हो, धर्म को लेकर अंधा हो, उसे फेनेटिक कहा जाता है, ठीक है। और एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, चरमपंथी, एक्सट्रीमिस्ट हम चरमपंथी को कहते हैं, मतलब जो किसी भी चीज की चरम सीमा पे जाता है, यानी कि अगर धर्म की बात होगी तो वो एकदम एक्सट्रीमिस्ट हो जाएगा। बहुत एक्सट्रीमिस्ट बेसिकली वायलेंट पर्सन को कहेंगे, टेररिस्ट के लिए भी हम यूज करते हैं एक्सट्रीमिस्ट। एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप मतलब जो बहुत <clears throat> वायलेंट का, का साथ लेता है, किसी भी चीज को एक्सट्रीम पे जाके बात करता है। धर्म की बात करेगा तो एक्सट्रीम पे जाके बात करेगा, पार्टी की बात करेगा एक्सट्रीम पे, क्षेत्रवाद की बात करेगा एक्सट्रीम पे करेगा, रेसिज्म की बात करेगा, हर चीज में वायलेंट हो जाएगा ये आदमी, ठीक है। बिगट, बाइगॉट भी बोलते हैं, बिगट भी बोलते हैं, और पैरोकियल, मायोपिक, आगे आएंगे ये वर्ड हमारे। इनका मतलब होता है संकीर्ण विचारधारा वाला, संकीर्ण विचारधारा वाला, ठीक है, संकीर्ण विचारधारा वाला, जो बहुत तुच्छ सोच का हो। होल हार्टेड है, एविड होगा, एविड रीडर मतलब जो बहुत ज्यादा, मतलब बहुत, जिसको हमने पढ़ा था ना एविड मतलब who can't have enough of something, मतलब बहुत ज्यादा एविड रीडर है, बहुत पढ़ता है। ईगर है, अर्नेस्ट भी होगा, कीन भी होगा, कमिटेड भी होगा, डेडिकेटेड और डिवाउट भी होगा। डिवाउट मतलब होता है जो बहुत ज्यादा किसी चीज को लेकर, अ, किसी पर, अ, डिवाउट है मतलब एक तरीके से भक्त है और कि, एक किसी के ऊपर बहुत ज्यादा, अ, उसकी आसक्ति है, उसे डिवाउट कहेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना है, फर्वेंट का हो जाता है zealous, fanatical, enthusiastic, spirited, emotional, animated, passionate, impassioned, intense, vehement, ardent, fervid, sincere, profound, deep seated, ठीक है, डेडिकेटेड, डिवाउट। अगला क्वेश्चन है हमारा, the director is at the apex of managing committee. <clears throat> सारे क्वेश्चन 2022 का कर रहा हूं और एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं दिख रहा है जो बिल्कुल ही आउट ऑफ द बॉक्स हो। टीयर 2 के कुछ क्वेश्चंस थे वो मैंने दिखाए, वर्ड्स कोई आउट ऑफ द बॉक्स नहीं थे, पूछने का तरीका थोड़ा सा अच्छा था जो थ्रेशोल्ड और डॉन वाले कराए थे मैंने। इसके अलावा क्वेश्चन में वर्ड्स बहुत ही आसान आसान आए, कोई ऐसा मुश्किल नहीं आया। बॉटम, नादिर, ट्रफ, ठीक है, ये इसका एंटोनिम हो जाएगा, ठीक है। पिनेकल, एपिक, एपेक्स, पिनेकल, ये इसका टॉप मोस्ट पॉइंट होता है। एक्मे, एक्ने होती है ना, एक्ने मतलब पिंपल, ठीक है, तो पिंपल कैसे होता है, ऐसे होता है ना, तो ये जो एकदम पीक पे है उसको एक्ने, एक्मे से रिलेट कर लो। कोर मतलब आंतरिक हिस्सा, कॉर्नर मतलब पता है, कट कॉर्नर्स मतलब बचना, cut corners, he is cutting corners now मतलब बच रहा है किसी तरीके से, या टू कट कॉर्नर मतलब कि चीजों को आसान करना भी होता है, ठीक है। सिनोनिम हो जाएगा tip, peak, summit, pinnacle, top, highest point, vertex, crest और पॉइंट और part. Climax, culmination, climax, culmination, culminating point, apotheosis, peak, pinnacle, summit, zenith, acme, apogee, high point, highest point, high crown, crowning moment, high watermark. सारे पॉइंट याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। Acme, climax, zenith, acme, apogee, high point, culmination, climax, top point, pinnacle, summit, vertex.
एंटोनिम मैंने बता दिए, नादिर, ट्रफ, बॉटम, ठीक है, ये याद रखना है। ओके, नेक्स्ट कह रहा है fraudsters hoodwinked us and took us all our valuable. जिसने भी प्रीवियस ईयर याद किया होगा, ये वर्ड प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। डिसीव्ड, थ्रिटेंड, मिसगाइडेड, कोज्ड। कोज्ड मतलब बलपूर्वक, मिसगाइडेड नहीं होगा, थ्रिटेंड धमकाना, आंसर हो जाएगा deceived. Hoodwinked, dupe, hoodwinked, dupe somebody, धोखा देना किसी को, छलना, किसी को ठग लेना, ठीक है। सिनोनिम देखते हैं, डिसीव करना किसी को, ट्रिक करना, <clears throat> धोखा देना, छलना, ठगना, ठीक है। Staff were hoodwinked into thinking the cucumber was a sawn off shotgun. मतलब स्टाफ को ऐसा लग रहा था कि वो, अ, ककम्बर जो है वो एक शॉटगन, मतलब उसको हुडविंक किया, उनको धोखा दिया गया था कि उन्हें लग रहा था जो ककम्बर है, खीरा है, वो शॉटगन है। स्वैन ऑफ शॉटगन मतलब क्या होता है, जैसे आप लोगों ने देखा हो बहुत से लोग, अ, जो लंबी वाली राइफल होती है उसको थोड़ा सा कटवा लेते हैं, छोटा करा लेते हैं। तो उनको लग रहा था कि बड़ी सी राइफल को काटवा के छोटा करा दिया गया। तो सॉन ऑफ मतलब किसी बंदूक को कटवा के छोटा करा देना। सिनोनिम, सिनोनिम देखिए, deceive, trick, dupe, outwit, fool, delude, cheat, take in, bluff, hoax. Bluff मारना मतलब क्या होता है, ही जस्ट ब्लफिंग, ही, अ, मतलब फेंकना या एक तरीके से, अ, ब्लफ मारना, मतलब आपने ना ऐसे ही फेंक दिया, झूठ बोल दिया, उससे कहते हैं हो। होक्स मतलब भी वही होता है, ठीक है। मिसलीड <clears throat> करना, मिसगाइड करना, lead on, defraud, double cross करना, स्विंडल करना मतलब होता है ठगना, gull, finagle, get the better of, ठीक। अब जो ईडियम बता रहा हूं सारे पूछे गए, याद रखिएगा। Lead up the garden path exam में आया हुआ है, pull a fast one exam में आया हुआ है, put, put one over on ये नहीं आया है, याद रख लीजिएगा। लेकिन टेक फॉर अ राइड आया हुआ है, pull the wool over someone's eyes ये नहीं आया है, लेकिन फिर भी याद रखिएगा, pull the wool over someone's eyes मतलब धोखा देना। Throw dust in someone's eyes आया हुआ है एग्जाम में। टेक टू द क्लीनर्स ये नहीं आया है। तो दो तीन नहीं आए हैं और बाकी आए हुए हैं, लेकिन सबको ध्यान रख लीजिए एक साथ। Lead up the garden path, pull a fast one, put one over on, take for a ride, pull the wool over someone's eyes, throw dust in somebody's eyes, take on, take to the cleaners. इन सब का मतलब होता है किसी को धोखा देना, ठीक है।
आंसर मतलब क्या है? रिप्लाई, कोई इसमें दिक्कत ही नहीं। रिकॉल करना मतलब रिमाइंड करना, कुछ याद दिलाना, रिमेंबर भी नहीं होगा। क्वेरी क्वेश्चन, इसमें कोई ऐसा खास था नहीं। आगे बढ़ते हैं। परमिएट, परमिएट क्या होता है? परमिएट बायो वगैरह में बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। क्या? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, जो मुझे याद है मैं बताता हूँ, आप लोगों ने अगर पढ़ा हो बायो वगैरह में तो ये टर्म पढ़ा होगा, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। सेमी मतलब हाफ, ठीक है, परमिएबल मतलब हो गया जिससे परमिट हो जाए, मतलब पास हो जाए। सेमी परमिएबल मतलब ऐसी मेम्ब्रेन जिसके थ्रू लिक्विड इस तरफ से उस तरफ निकल जाए, उसे सेमी परमिएबल कहा गया, ठीक है। तो परमिएट मतलब जिसके थ्रू इस, इस चीजें इस तरफ से उस तरफ निकल जाएं, यानी कि डिफ्यूज हो जाए, ठीक है, चीजें डिफ्यूज हो जाएं। कलर डिफ्यूज करते हैं, डिफ्यूजर मतलब निकल, एकदम से डिफ्यूजर आता है आजकल, जो एयर डिफ्यूजर आता है जिसके थ्रू रूम में सुगंध फैला दी जाती है, तो वो डिफ्यूज क्या करता है, कणों को एकदम से बाहर निकाल देता है। तो रिमेन रहना, कंटिन्यू नहीं होगा, एग्ज्यूड नहीं होगा, ठीक है। एग्ज्यूड मतलब क्या है, देखो डिस्चार्ज और be discharge slowly and steadily, धीरे से एकदम से डिस्चार्ज होना, विद रेफरेंस टू मॉइस्चर और स्मेल, खुशबू या फिर मॉइस्चर को एकदम से डिस्चार्ज करना, एग्ज्यूड करना है, ठीक है। Diffuse is the correct synonym for permeate. Permeate का मतलब स्प्रेड थ्रू आउट समथिंग या परवेड, परवेड, सक्सेस परवेड्स, इडियम है सक्सेस परवेड्स, मतलब जो सक्सेस है वो फैलती है अपने आप, ठीक है। अब आपकी रैंक वन आ जाएगी, आपको किसी को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सब अपने आप तुम्हारे पास चले आ जाएंगे कि पाँच लाख लेना है कि दस लाख लेना है। सक्सेस परवेड्स मतलब फैलती है, ठीक है, ये पंद्रह लाख लेना है। तो परवेड मतलब अपने आप चीजों को फैलना, स्प्रेड थ्रू आउट मतलब चीजों का इस तरफ से उस तरफ जाना, फैलना अपने आप। So the aroma of soup permeated the air. अब आपको समझ आ गया होगा परमिएट का मतलब क्या है कि जो खुशबू, एरोमा मतलब देखो अरोमा, फ्रेग्रेंस, ठीक है, स्टिंक, इसके अलावा स्मेल, स्टिंक, स्मेल, ठीक है। अरोमा जो होता है वो खाने की खुशबू के लिए आता है, फूड की खुशबू है तो उसे अरोमा कहेंगे। फ्रेग्रेंस जो होता है फ्लावर की खुशबू के लिए आता है, या डियो किसी भी चीज की अच्छी खुशबू फ्लावर के लिए aroma. Stink, you are stinking, पसीने की बदबू के लिए स्टिंक आ सकता है, या टॉयलेट वगैरह की बदबू के लिए स्टिंक आ सकता है। स्मेल भी बदबू के लिए ही इस्तेमाल होता है जनरली, ठीक है। तो pervade the, pervaded the air यानी कि परमिएटेड द एयर, जो खुशबू है अपने आप फैल गई, तो परवेड इसका सिनोनिम हो जाएगा। Spread through, fill, filter through, diffuse through, imbue, imbue infuse हमने पढ़ा था, इनकलकेट, इंपार्ट, इंप्लांट, ठीक, उसी में आ जाएगा infuse, penetrate, pass through, percolate, percolate through, जैसे वाटर परकोलेट करता है, धीरे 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 नीचे चढ़, ऊपर से नीचे आता है, परकोलेशन उसे कहते हैं। परफ्यूज, <clears throat> Extend throughout, be disseminated through फैलना, flow through, charge, suffuse, run through, steep, impregnate. Impregnate देखिए इम्प्रेग्नेबल, प्रेग्नेबल मतलब भेदा जा सकता है, इम्प्रेग्नेबल, इम्प्रेग्नेबल मतलब जिसे भेदा नहीं जा सकता है, ठीक है। तो इम्प्रेग्नेबल मतलब जिसे भेदा नहीं जा सका, अभेद्य किला, ठीक है। इम्प्रेग्नेट मतलब आप जो क्या कहते हैं खुशबू वगैरह का फैलना। इन्फॉर्म करना, इन्फिल्ट्रेट करना मतलब जबरदस्ती घुस जाना, इम्प्रेग्नेट करना घुस जाना, और इन्फॉर्म करना किसी को इन्फॉर्म करना, इन्फिल्ट्रेट ट्रेसपास मतलब घुसपैठ करना, ठीक है। याद रखेंगे permeate, pervade, filter through, penetrate, imbue, percolate, perfuse, ये सिनोनिम है इसके। इररिवोकेबल, ध्यान दीजिए, एबल मतलब योग्य, रिवोक करना मतलब क्या होता है, रिवोक करने का मतलब होता है कैंसिल करना, ठीक है। इर मतलब नॉट, मतलब जिसे कैंसिल नहीं किया जा सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा, इरिवर्सिबल, ठीक है। कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल मतलब जो एक दूसरे के ऊपर आ जाए उसे कॉन्ग्रुएंट कहते हैं। इररिस्पॉन्सिव जो रिस्पॉन्स ना करे, अनमीडिएटेड मतलब जिसमें मीडिएशन ना किया गया हो, दखलंदाजी ना किया गया हो, या अनमीडिएटेड मतलब सो बिना मीडिएटेड तो यही होगा, मेडिटेटेड होता सो बिना सोचे समझे, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इरिवर्सिबल। इररिवोकेबल मतलब not able to be changed, reversed और रिकवर्ड और फाइनल, ये इसके आंसर हो जाएंगे, ठीक है। An irrevocable step, an irrevocable commitment, ठीक है, ऐसा स्टेप जिसे वापस ना लिया जा सकता, कोई ऐसी कमिटमेंट जिसे वापस नहीं लिया जा सकता। एंटोनिम और सिनोनिम हो जाएंगे इरिवर्सिबल। अनरेक्टिफाइबल, ऐसी गलती जिसे रेक्टिफाई नहीं किया जा सकता, रेक्टिफाई मतलब सही करना, अनरेक्टिफाइबल मतलब जिसे सही नहीं किया जा सकता। इररेमेडिएबल मतलब जिसको रेमेडी मतलब होता है इलाज करना, दवा देना, रेमेडी मतलब इलाज, दवा, तो इररेमेडिएबल जिसे ठीक नहीं किया जा सकता। Irreparable, this is my irreparable loss, ऐसा लॉस जिसे रिपेयर नहीं किया जा सकता, जिसका हर्जाना नहीं दिया भरा जा सकता, अनरिपेयरेबल। बियॉन्ड रिपेयर, अनऑल्टरेबल मतलब जिसको चेंज नहीं किया जा सकता। अनचेंजेबल, इम्यूटेबल, म्यूटेट करना मतलब होता है चेंज करना, इम्यूटेबल मतलब इसे चेंज नहीं किया जा सकता। Final, binding, absolute, permanent, lasting, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Although Edward had noble blood, his ignoble qualities made him incapable of taking over the kingdom. Although Edward had noble blood, उसका खून जो था बहुत ही नोबल था, अच्छा राजसी खानदान से, लेकिन his ignoble qualities made him incapable of taking over the kingdom. अब ऑप्शन देखिए, ऑस्टेंटेशियस हमने याद किया है, ऑस्टेंटेशियस, फ्लैशी, जो बहुत दिखावा करे, ठीक, स्ट्रेंज अजीब, सेलिएंट फीचर मतलब निहित फीचर, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अब उसकी कौन सी ऐसी क्वालिटी होंगी जो उसको इनकैपेबल बना रही होंगी, मतलब अनवर्दी, तो आंसर हो जाएगा अनवर्दी हमारा, ठीक। तो unworthy is the correct answer. Salient मतलब most noticeable feature, prominent, conspicuous, important. Salient feature जो आपको अलग से दिखाई दे रहा है। इग्नोबल मतलब क्या हो गया, नॉट, इग्न मतलब हो गया नॉट, नोबल मतलब जो नोबल है, तो जो नोबल नहीं है मतलब क्या है, जो ऑनरेबल नहीं है, सम्माननीय नहीं है कैरेक्टर में या पर्पस में, ठीक है। सिनोनिम हो जाएंगे dishonourable, unworthy, base, shameful, contemptible. याद रखिए dishonourable, unworthy, base, shameful, contemptible, despicable घृणित, शैबी, अब्जेक्ट, लो, सॉर्डिड, डिग्रेडेड खराब, करप्ट, मीन खराब, रॉन्ग, इम्प्रॉपर, अनप्रिंसिपल्ड जिसके सिद्धांत ही नहीं है, कोई आदर्श ही नहीं है जिसके, अनशिवलरस, शिवलरस मतलब बहुत ही क्लासी अच्छा, अनशिवलरस बेकार एकदम, अनचैरिटेबल है, डिसक्रेडिटेबल है, ब्लेमवर्दी है, रेप्रिहेंसिबल है जिसको क्रिटिसाइज किया जा सके, ठीक है। तो not honourable, dishonourable, unworthy, base, shameful, contemptible, despicable, shabby, abject, low, sordid, degraded, corrupt, mean, improper, wrong, unprincipled, unchivalrous, uncharitable, discreditable, blameworthy और रिप्रेहेंसिबल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The young fellow was innocent and without guile. अब देखो यार, मान लो हमें गाइल का मीनिंग नहीं पता है, ऑप्शन देखते हैं, ग्रीड, मोरालिटी, प्राइड और डिसीट। देखो एक चीज, एंड से सिमिलर चीजें जोड़ी जाती हैं। इनोसेंट था मतलब पॉजिटिव वर्ड, विदाउट गाइल, अब विदाउट मतलब नहीं, गाइल मतलब समथिंग, तो अब गाइल जो होगा वो क्या होगा, गाइल यहां पर आपको निगेटिव चाहिए होगा क्योंकि विदाउट गाइल था मतलब बिना किसी छल कपट, इस तरीके का वर्ड होगा। ऑप्शन में डिसीट रखा है, प्राइड, मोरालिटी और ग्रीड। तो अब ये सारे वर्ड ऐसे हैं, मोरालिटी मतलब जिसमें नैतिकता ना हो, बिना नैतिकता के तो फिर वो निगेटिव हो जाएगा, तो ये तो नहीं हो रहा है, ठीक है। प्राइड मतलब होता है we should all have pride in yourself या प्राइड इन योर कंट्री, होना चाहिए थोड़ा बहुत प्राइड, तो प्राइड भी नहीं होगा। अब बचा ग्रीड और डिसीट, ठीक है। तो अब यहां पर हमें दो, इन दो में से हमें एक मार्क करना है कि या तो ग्रीड हो जाएगा या डिसीट हो जाएगा। तो डिसीट मतलब होता है धोखा देना, ग्रीड मतलब लालच, तो ये उतना भी निगेटिव वर्ड नहीं है, आंसर हमारा ग्रीड हो जाएगा कि उस, सॉरी डिसीट हो जाएगा, मतलब उसमें किसी प्रकार के धोखा देने की भावना नहीं थी, ठीक है, क्लियर।
ऑलराइट, देखिए तो आंसर हो जाएगा हमारा गाइल। अब गाइल का मीनिंग समझिए, स्लाई, इसे भी ध्यान रख लीजिए। स्लाई और कनिंग इंटेलिजेंस मतलब छली, कपटी, जिसको छली हो, कपटी हो, बिना किसी कपट के था। इनोसेंट और विदाउट गाइल एक ही अर्थ आ रहा है बिल्कुल, तो कपटी कह सकते हो इसे आप, जिसमें छल कपट हो, ठीक है। तो स्लाई और कनिंग इंटेलिजेंस, ठीक है, छली कपटी टाइप का व्यक्ति हो। He used all his guile and guts to free himself from the muddle he was in. तो जिस भी वो समस्या में था उससे छूटने के लिए उसने अपना सारा कनिंग दिमाग, सारा छली दिमाग लगा डाला, ठीक है। तो सिनोनिम हो जाएँगे cunning, craftiness, craft, artfulness, art, artifice, villain, villainess, villainous, slyness, deviousness, shrewdness, canniness, canineness, in ingenuity, wiles, ploys, schemes, stratagems, ठीक है, manoeuvres, subterfuge, tricks, reuses, deception, deceit, duplicity, underhandedness, double dealing, trickiness, sharp practice, treachery, chicanery, fraud, skullduggery, ठीक है। दो तीन सिनोनिम मैं बता दे रहा हूं तो आप ध्यान रखिए। ट्रिचरी, ठीक है, ट्रिचरी ध्यान रखिए, treachery, chicanery, fraud, skullduggery, trickiness, ruses, deception, deceit, duplicity, slyness, deviousness, shrewdness, canine, canineness, ingenuity. ये सिनोनिम्स इसके जरूर ध्यान रखिए। गाइल मतलब स्लाई, कनिंगनेस, ठीक है, deceit, deviousness, slyness, shrewdness, skullduggery, fraudulent, chicanery, treachery, ये सारे सिनोनिम याद रखने हैं आपको, ठीक है। मतलब होता है छली कपटी दिमाग। Your word seemed more like a demand rather than a request. Option है ऑर्डर, प्ली, कॉम्प्रोमाइज या कॉन्ट्रैक्ट, ठीक। कह रहा है कि तुम्हारे वर्ड्स डिमांड ज्यादा लगे रादर देन रिक्वेस्ट। तो रिक्वेस्ट और ऑर्डर एक जैसे नहीं होते हैं। कॉम्प्रोमाइज होता है आपका, कॉम्प्रोमाइज कर लिया आपने, सामंजस्य बिठा लिया, तो ये भी नहीं होगा। कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं होगा। आंसर हो जाएगा प्ली। प्ली होता है आप सरकार के सामने, कोर्ट के सामने प्ली लगाते हो, प्लेंटिफ लगाते हो, जिसकी, अ, प्ली सीकिंग, प्ली आता है ना कि he filed a plea, litigation file किया, प्ली फाइल किया, तो आप एक तरीके से रिक्वेस्ट करते हो, तो आंसर हो जाएगा प्ली। सिनोनिम आपके रिक्वेस्ट के सिनोनिम ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। अपील करना, एंट्रीटी, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है। प्ली, पिटीशन फाइल करते हैं हम कोर्ट में, solicitation, supplication, prayer, invocation, application, demand, call, summons, requisition, ठीक है। डिमांड की टोन बदल गई बट सिनोनिम में आ सकता है वो, ठीक है। समन्स मतलब कोर्ट के द्वारा जो समन्स जारी किया जाता है आपको कोर्ट में हाजिर होने के लिए। Requisition, entreaty, appeal, plea, petition, solicitation, supplication, prayer, ठीक है, ये सारे सिनोनिम हो जाते हैं।
कह रहा है roads in village villages during rainy seasons become muddy. अब रोड्स जो होती हैं गर्मी रेनी सीजन में विलेज में मडी हो जाती हैं, ब्लर्ड हो जाती हैं। ब्लर्ड मतलब दिखना बंद हो जाता है, धुंधली हो जाती है, नहीं, फजी हो जाती हैं, फज, ठीक है, इट्स वेरी फजी। फजी मतलब एक तरीके से बहुत ही स्पंजी का टाइप ऑफ, तो वो भी यहाँ पे नहीं होगा। फिल्दी मतलब गंदी, अनसॉइल्ड मतलब जो सॉइल्ड हो गया, सॉइल्ड नोट्स, सॉइल्ड नोट्स होते हैं, यानी कि ऐसे नोट्स जो खराब हो गए, ठीक है, तो अनसॉइल्ड जो खराब नहीं हुआ है, तो आंसर हो जाएगा फिल्दी हमारा, गंदा, ठीक है। ध्यान दीजिए फिल्थ जो है वो अनकाउंटेबल नाउन है, फिल्थ जो है आपका अनकाउंटेबल नाउन है, मतलब होता है कचरा, ठीक है, ठीक। सिल्ट जो होता है नाली से जो कचरा निकलता है, कीचड़ निकलता है, उसे सिल्ट कहते हैं, ठीक है। और सिल्ट हो गया, फिल्थ हो गया। लिटर, सड़क पे जो फैलने वाला कचरा है वो कहते हैं लिटर, डू नॉट लिटर, ठीक है। आपने देखा होगा नोटिस बोर्ड लगा रहता है डू नॉट लिटर हेयर, कचरा मत फैलाएं, ठीक है। फिल्थ गंदगी से रिलेटेड कचरा, सिल्ट जो नाली से कचरा निकलता है, ठीक है। डिसिल्टिंग की जाती है, नाली से जो कचरा निकाला जाता है, जो कीचड़ निकाला जाता है उसे कहते हैं, ठीक। सिनोनिम देखते हैं, dirty, mucky, grimy, muddy, murky, slimy, unclean, foul, squalid, sordid, shabby, sleazy, nasty, soiled, sullied. Sullied मतलब गंदा, और आपको याद हो जीओटी में पूरी क्लैन दिखाई, वो अनसलीड मतलब जो गंदे नहीं है, ठीक है। स्कमी, ठीक है, स्कम बैग मतलब ड्यूश बैग, ये अमेरिकन स्लैंग्स हैं जो एक तरीके से गाली की तरह इस्तेमाल किए जाते हैं, गंदा कहने के सेंस में, गंदे हैं बहुत। तो पॉल्यूटेड, कंटेमिनेटेड मतलब कंटेमिनेटेड, अडल्टरेटेड, कंटेमिनेटेड मतलब जैसे गंगा वाटर इज कंटेमिनेटेड, मिलावट हो रखी है, गंदा हो रखा है, प्रदूषित हो रखा है, प्रदूषित, ठीक है। अडल्टरेटेड होता है मिलावट, ठीक है। स्प्यूरियस लिकर और adulterated liquor, spurious liquor, spurious liquor मतलब हो जाता है आ, मिलावटी शराब, ठीक है। हूच ट्रेजडी, शराब से पीने से अगर लोगों की मृत्यु होती है तो उसे हूच ट्रेजेडी कहा जाता है। कंट्री लिकर भी कहते हैं कच्ची शराब को, कंट्री लिकर, ठीक है, स्प्यूरियस लिकर हो गया था, कंट्री लिकर, कच्ची शराब, ठीक है। मिला हूच ट्रेजेडी शराब से होने वाली हत्या, मृत्यु। अगर कई सारे लोगों की एक जगह पर शराब पीने से मृत्यु हो जाती है तो हूच ट्रेजेडी कहा जाता है, ठीक है। कंटेमिनेटेड, अनहाइजेनिक, अनसैनिटरी, रॉटन मतलब पका हुआ, बहुत सड़ गया है, डिफाइल्ड गंदा, डिकेइंग है, प्यूट्रिड है, प्यूट्रीफाइड है, स्मेली है, फेटिड है, ठीक है। अब जो बहुत गंदा होगा वो इनडिसेंट भी हो सकता है, ऑब्सीन भी हो सकता है। <clears throat> Dirty, smutty, rude, improper, corrupt, coarse, bawdy, unrefined, indelicate, vulgar, lewd, racy, raw of colour, earthy, ये भी हो सकते हैं। Risque, licentious, lecherous, pruritent, prurient, salacious, depraved, impure, ये हमने पढ़े हुए हैं ऑब्सीन के सिनोनिम में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The efforts of the doctors came to a futile end with the death of patient. Futile end मतलब व्यर्थ के एंड पे, खराब होना। फ्रूटलेस, टेरिफाइंग, एनरिचिंग और स्टार्टलिंग। स्टार्टलिंग मतलब बहुत ही अच्छे के सेंस में आता है, एनरिचिंग नहीं, टेरिफाइंग नहीं, फ्रूटलेस एक ऐसे अंत पे आया जिसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है, ठीक है। तो फ्यूटाइल मतलब incapable of producing any result, pointless है, व्यर्थ वाली बात जो मैंने कही, व्यर्थ हो गया, कुछ खराब होना जिसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। तो सिनोनिम हो जाएगा फ्रूटलेस हुआ, वेन हुआ, पॉइंटलेस निकला, यूजलेस हुआ, वर्थलेस हुआ, इनइफेक्चुअल हुआ, इनइफेक्टिव हुआ, इनइफेकेशियस हुआ, इनएफिकेशियस हुआ, ठीक है, इन वेन हुआ, unavailing, unsuccessful, failed, thwart, botch, ठीक है, अनप्रोडक्टिव, बैरन लैंड मतलब, अ, बंजर जमीन, अनप्रॉफिटेबल हुआ, अबोर्टिव हुआ, अबोर्ट द मिशन मतलब मिशन को बीच में छोड़ दो, इम्पोटेंट बता चुका हूँ, अ, जो बच्चे पैदा नहीं कर सकता, hollow, empty, forlorn, idle, sterile, again जो बच्चे पैदा नहीं कर सकता, न्यूगेटरी, वैल्यूलेस, होपलेस और डूम्ड और लॉस्ट, ये इसके सिनोनिम हो जाएंगे, ठीक है। तो फ्यूटाइल मतलब fruitless, vainless, point, vain, pointless, useless, worthless, ineffectual, inefficacious, in vain, unavailing, इतने आप याद रख लीजिए, ठीक है। चलो अ, अगला वर्ड है Marcella seemed morose and downcast when she refused to have dinner. Morose मतलब वो कैसी दिख रही थी, डाउनकास्ट मतलब बहुत निराश और बहुत ही सलन, बहुत ही ग्लूमी, ठीक है। तो एक्साइटेड तो कतई नहीं है, लिबरल कतई नहीं है, जोकंड, जॉली, हिलेरियस, एबुलियंट, ये सारे सिनोनिम होते हैं आपका, ये भी नहीं होगा, ग्लूमी दिख रही थी, ठीक है। तो मोरोज, ग्लूमी, सलन मतलब होता है बहुत ज़्यादा, अ, उदास दिखना। चीयरफुल ये हम पढ़ चुके हैं, jocund, jolly, hilarious and exhilarated, ebullient, buoyant, fervid, synonym सारे देख चुके हैं इसके हम।
मोरोस होता है सलन एंड इल टेम्पर्ड, ठीक है, sullen, sulky, gloomy, bad tempered, ill tempered, in a bad mood, dour, surly, sour, sour मतलब खट्टा भी होता है, सार मतलब बैड मूड भी होता है, ग्लम, मूडी, अनस्माइलिंग, ह्यूमरलेस। कहता है ना कि he has a very good sense of humour. Sense of humour मतलब हंसने का क्या अंदाज, हंसने का मतलब जो हंसमुख है, he has a good sense of humour, अच्छे जोक्स क्रैक करता है, ठीक है। अनकम्युनिकेटिव है, टैसीटर्न मतलब जो कम बोलता है, रेटिसेंट, इसके एंटोनिम हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखे थे, एक्सट्रोवर्ट, गैरुलस, टॉकेटिव, वर्बोज, वॉल्यूबल जो बहुत बोलता है, इंट्रोवर्ट, टैसिटर्न, रेटिसेंट जो कम बोलता है, लोकेशियस एंटोनिम में आ जाएगा, unresponsive, unsociable, scowling, glowering, ill humoured, sombre, sober, saturnine, pessimistic निराशावादी, ऑप्टिमिस्टिक आशावादी और पेसिमिस्टिक निराशावादी। तो जो मनहूस है, जो एकदम सलेंट मूड में है, वो निराशावादी भी होगा। एंटोनिम इसका हो जाएगा ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी, ठीक है। एक एरर का क्वेश्चन आता है, लेगुब्रियस ध्यान रखिएगा, लेगुब्रियस भी बहुत उदास के सेंस में आ गया, ठीक है। एक, एक क्वेश्चन आता है कि there is always a silver line, ठीक है, सिल्वर लाइन मतलब आशा की किरण, सिल्वर लाइन नहीं होता है, ध्यान रखिएगा, सिल्वर लाइनिंग होता है, ठीक है। ऐसे ही हम लोग बोलते हैं पासिंग मार्क्स, पासिंग मार्क्स नहीं होता है, पास मार्क्स होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। पासिंग मार्क्स का मतलब हो गया passing, he I was passing through there, मतलब मैं वहां से गुजर रहा था, तो वो तो पासिंग मार्क्स ना गुजरते हुए मार्क्स हो गए, वो नहीं होगा, pass marks is the correct word, ठीक है। पता होगा आप में से बहुत सारे लोगों को, जिन्हें नहीं पता है वो सीख सकते हैं, ठीक। कह रहा है the poet manage to paint a vivid picture of landscape by the river through words. Vivid picture मतलब अच्छी पिक्चर, यही तो अर्थ निकल रहा है। कंटेम्प्रेरी मतलब समकालीन, पढ़ चुके हैं हम लोग, ठीक है। मेटाफरिक मतलब मेटाफर देना, उपमा देना, वो भी नहीं है यहाँ, मेटाफर देना, उपमा देना। ब्लर्ड इमेज नहीं होगा, इवोकेटिव हो सकता है। इवोक मतलब होता है किसी का, जैसे भगवान को हम इवोक करते हैं प्रेयर्स के थ्रू, बुलाते हैं, तो ऐसी पिक्चर जो हमारे मन में थॉट्स को इवोक कर दे, इवोकेटिव पिक्चर हो गई, अर्थ हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा डी, ठीक है। तो प्रोड्यूसिंग विविड का मतलब भी क्या है, विविड का मतलब है प्रोड्यूसिंग। मैंने वहां पे विविड आपको साधारण भाषा में बता दी कि अच्छा पॉजिटिव वर्ड है, तो उस सेंस में। प्रोड्यूसिंग पावरफुल फीलिंग्स और strong clear images in mind, मतलब ऐसी पिक्चर जो आपके दिमाग में क्लियर इमेज लेकर आए, विविड कलर्स, ब्राइट कलर्स, आपके दिमाग में कुछ हम बताएं, विविड स्टोरी मतलब ऐसी स्टोरी जिससे आपके दिमाग में स्ट्रॉन्ग इमोशंस जगें और एकदम क्लियर इमेजिनेशन आ जाए, ठीक है। तो विविड मतलब होता है producing strong feelings and clear images in the mind. Bright होगा, ब्राइट कलर्ड होगा, कलरफुल होगा, डीप कलर्ड होगा, ब्रिलियंट होगा, ग्लोइंग होगा, रेडिएंट होगा, वाइब्रेंट होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, बोल्ड होगा, डीप होगा, इंटेंस होगा, rich, warm, flaming, flamboyant, glaring और आई कैचिंग भी होगा, ठीक है। Graphic, evocative, realistic, true to life, life like, ऐसा चरित्र चित्र जैसा बिल्कुल लग रहा है रियल है, faithful, authentic, clear, crystal clear, detailed, striking, arresting, impressive, colourful, coloured, rich, dramatic, picturesque. Picturesque मतलब बिल्कुल एकदम रियल, लाइवली, स्टिमुलेटिंग होगा, interesting, fascinating, scintillating, memorable, unforgettable, ठीक है। चलिए अगला है हमारा डिस्टेंट, मतलब he is my distant cousin, मतलब बहुत दूर का कजिन, ठीक है। अब ये वाला इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ेंगे, अभी हमने इसके सिनोनिम देखे भी थे पीछे, कैसे बताता हूँ। फार अवे, फॉरवर्ड, फ्यूचरिस्टिक और फार साइटेड। फार अवे हो जाएगा आंसर क्योंकि दूर से बात हो रही है, फॉरवर्ड मतलब आगे, फ्यूचरिस्टिक भविष्य, भविष्य में देखता हो जो भविष्य, मतलब he is a very, he has a very futuristic approach, मतलब Elon Musk has a very futuristic approach, दूरदर्शी अप्रोच है, भविष्य को ध्यान में रख के अप्रोच है, ऐसे काम करता है जो डिसीजंस लेता है जो भविष्य में आपके काम आएंगे। फार साइटेड मतलब जो दूर का देखेगा, ठीक है। Far sighted, he is a very far sighted person, मतलब बहुत ही विजनरी पर्सन है, विजन अच्छा है, दूर का बहुत देखता है, समझो। फार साइटेड पर्सन है, बहुत अच्छा व्यक्ति है, दूर का देख लेता है, अच्छे डिसीजन लेता है, दूरदर्शी जिसे कहते हैं आप, दूरदर्शी, ठीक है। तो he is a very prudent person, imprudent था, अनवाइज था, इनजुडिशियस था, ये कैसा होगा, जुडिशियस होगा, प्रीसेंट होगा, फार साइटेड है, फोर साइटेड होगा, डिसर्निंग होगा, जुडिशियस होगा, श्रू भी होगा, श्रूड भी होगा, पर्सिपेंट होगा, प्रोविडेंट भी होगा, फोर अर्न्ड भी होगा, पॉलिटिक होगा, कैनी होगा, कॉशियस भी होगा, केयरफुल, वॉचफुल, वाइज, सगेशियस और विजनरी। इसके एंटोनिम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एंटोनिम, इसके एंटोनिम है, करेक्ट एंटोनिम मायोपिक, ठीक है, जो आ, बहुत ही ज़्यादा संकीर्ण विचारधारा का, संकीर्ण मानसिकता का, जैसे निकट दृष्टि दोष है तो जो जिसे पास का नहीं दिख, निकट दृष्टि दोष है मतलब ये मायोपिक है, इसे दूर दृष्टि दोष है बेसिकली, बट इसको आप ऐसे समझ लो, शॉर्ट साइटेड है, पास का देख पाता है, दूर की चीज़ें नहीं देख पाता, ठीक है, he is a very short sighted person, संकीर्ण विचारधारा वाला व्यक्ति, ठीक, अनइमेजिनेटिव है, इमेजिन नहीं कर पाता चीज़ें, अनक्रिएटिव है, अनएडवेंचरस है, नैरो माइंडेड है, ठीक है, नैरो माइंडेड है तो लैकिंग भी है, फोरसाइट, लैकिंग फोरसाइट है, स्मॉल माइंडेड है, शॉर्ट टर्म, नैरो है, इंसुलर है, पेरोकियल है, प्रोविंशियल है, ठीक है। तो हमने पढ़ा था मायोपिक, पेरोकियल, शॉर्ट साइटेड, संकीर्ण विचारधारा व्यक्ति वाला व्यक्ति जो छोटा सोचता है, छोटी विचार मन रखता है, छोटा विचार रखता है, छोटा दिल रखता है, ये कैसा होगा? ब्रॉड माइंडेड होगा। Is a very broad minded person, तो ब्रॉड माइंडेड होगा ये, ठीक है। अब ये साथ साथ कैसा हो जाएगा? बिगट भी हो जाएगा, ठीक है, धर्म को लेकर बहुत ही संकीर्ण विचारधारा रखेगा, ठीक, साथ साथ फेनेटिक भी हो जाएगा, धर्मांध भी हो जाएगा ये, क्योंकि विचारधारा छोटी है, दिमाग छोटा है इसका, ठीक है, कम छोटा सोचता है। You also worked with another eccentric genius, बहुत मतलब सारे वर्ड जितने अभी तक किए हैं सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी, सारे प्रीवियस ईयर हैं। मिडिल इल्यूसिव, इल्यूसिव मतलब होता है बचना, इल्यूड मतलब बचना, इकोलॉजिकल नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आंसर पिक्यूलियर, स्ट्रेंज, विचित्र, ठीक है, पिक्यूलियर, स्ट्रेंज, बिजार, विचित्र, सारे इसके आंसर हो जाएंगे, ठीक है, बहुत ही विचित्र है। तो ऑफ अ पर्सन और बिहेवियर अनकन्वेंशनल और स्लाइटली स्ट्रेंज, विचित्र व्यवहार वाला व्यक्ति, उसे एसेंट्रिक कहते हैं। अनकन्वेंशनल है, अनकॉमन है, अबनॉर्मल है, इरेगुलर है, एबरेंट है। एबरेंट मतलब जो नॉर्मल से अलग होता है। एनामलस है मतलब कमी खामी, ठीक है, ऑड है, क्वेयर है, strange, peculiar, weird, bizarre, off centre है, सेंटर से हटके है, आउटलैंडिश है, फ्रीकिश है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। अब एक्स्ट्राऑर्डिनरी निगेटिव सेंस में है, लेकिन ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी पॉजिटिव सेंस में आता है। इडियोसिंक्रेटिक है, सन की टाइप का व्यक्ति है। क्विर्की है, क्विर्की एक क्विर्की नारी करके स्टार्टअप आया था शार्क टैंक इंडिया में, वो थोड़े से अलग तरीके के जूते बनाती थी, विचित्र तरीके के। सिंगुलर है, नॉन कन्फर्मिस्ट है, मतलब समाज के कायदे कानून से अलग चलता है। कैप्रिशियस है, याद है आपको एक ब्रांड आता था, आता होगा अभी भी, बैग का गर्ल्स की कैप्रिसी, तो उसका आलिया भट्ट ऐड करती थी, उसका टैगलाइन था मैं कैप्रिसी गर्ल, तो गर्ल, ठीक है, तो <laughs> अक्सर फिकल माइंडेड होती है, उनका दिमाग जल्दी जल्दी बदलता है, इनडिसाइसिव हो जाते हैं, तो कैप्रिशियस आप वहां से ध्यान रख सकते हो। कैप्रिसी, कैप्रिशियस मतलब जो बहुत ही जल्दी इसेंट्रिक हो, थोड़ा सा सनकी हो, ठीक है, sorry for the sexist joke. Whimsical है, ये वर्ड याद रखो, इंपॉर्टेंट है, एंड ये वन वर्ड्स में पूछा जाता है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में। एवांट गार्डे, ठीक है, एवांट गार्डे होता है ये, एवांट ग्रेड नहीं, एवांट गार्डे मतलब होता है new and experimental ideas and methods in art, music और लिटरेचर, ठीक है, ऐसे लोग जो आर्ट, म्यूजिक, लिटरेचर में न्यू चीज़ें ईजाद करते हैं, ऐसे ग्रुप ऑफ आर्टिस्ट, म्यूजिशियंस या राइटर्स जो नई चीज़ों पे, एक्सपेरिमेंटल चीज़ों पे काम करते हैं, उन्हें एवांट गार्डे कहा जाता है।
पढ़ चुके हैं इसके सिनोनिम हम लोग पहले भी, फिर से देखते हैं। प्रिवेंट बचाना, रेस्क्यू बचाना, फॉलो करना, scold is the correct answer for that. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस जब मैंने इसके सिनोनिम्स आपको कराए थे तब भी मैंने कहा था कि बहुत आवश्यक है, एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं ये। क्या सिनोनिम है इसके सारे याद रखने हैं जितने हैं सारे। Scold, chastise, upbraid, berate, castigate, lambast, rebuke, reprove, reprimand, reproach, reprove, admonish, remonstrate, with lecture, criticise, censure. सारे सिनोनिम्स याद रखिए, इंपॉर्टेंट हैं सारे के सारे। Scold, chastise, castigate, upbraid, berate, lambast, reprove, reproach, rebuke, admonish, remonstrate, सारे सिनोनिम याद रखिए। मैं बता रहा हूँ इनमें से कोई ऐसा नहीं है जो ना पूछा गया हो, और इनसे एक्स्ट्रा ही पूछे गए हैं जितने मैंने करा दिया, करा दिया आपको। कॉल टू अकाउंट इडियम है, मतलब डांटना। टेक टू टास्क मतलब डांटना। पुल अप मतलब डांटना। गो ऑन एट मतलब डांटना। Read someone the right act डांटना। Haul over the coals, haul over, haul someone over the coals idiom पूछा गया है, किसी को डांटना, फटकार लगाना। Give someone a piece of one's mind, अपने दिमाग का एक टुकड़ा देना मतलब डांटना फटकारना। Give someone a telling off, डांटना फटकारना। ड्रेस डाउन, डांटना फटकारना। Dress, give someone a dressing down, डांटना फटकारना। गिव समवन एन ईयरफुल, कान भरना डांट डांट के। Give someone a roasting, roast करना। Give someone a talking to, give someone a rocket, give someone a rollicking, rap, rap over the knuckles, knuckles हम इनको कहते हैं, किसी को ऐसे मारना मतलब डांटना फटकारना। स्लैप समवन्स रिस्ट, किसी की रिस्ट पे मारना, अगेन डांटना फटकारना। Let someone have it, send someone away with a flea in their ear, ear मतलब कान में फूंक के भगा देना एक तरीके से, तो डांटना फटकारना। Bawl out, give someone hell, come down on. Almost मतलब एक आध छोड़ दो तो सारे पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, इसलिए कह रहा हूं याद रखो, इंपॉर्टेंट है ये पूरी slide. Isn't knowledge supposed to make the, uh, make life sweeter and happier? क्या नॉलेज हमारे जीवन को स्वीटर और हैप्पियर बनाने का सपोज नहीं करती? सुपीरियरिटी मतलब uh, बेहतर ही, बेहतरी मतलब सुपीरियरिटी मतलब बेहतरी की भावना कि मैं उच्च हूँ उस सेंस में। करिकुलम नहीं होगा, प्रोफेशन नहीं होगा, आंसर हो जाएगा विजडम। ठीक है, कोई इसमें कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा। ठीक है, तो ये सारे सिनोनिम हमने SSC CGL 2022 के टीयर वन में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे सारे के सारे डिस्कशन यहाँ पे कर लिए हैं। एक बार ही सारा क्विक रिवीजन करेंगे और उसके बाद हम लोग इस सेशन को वाइंड अप करेंगे। तो फटाफट एक बार रिवीजन करते हैं जो पढ़ा है आज के video में। हाँ जी, chary, very chary, cautious, cautious रहना मैंने बताया, फर्वेंट उत्साह से भरपूर, ठीक है, कॉशियस मतलब cautiously, capricious, suspiciously, reluctant, inspect मतलब देखना, इंस्पेक्ट मतलब निरीक्षण करना, इंस्पेक्टर मतलब निरीक्षक, इंट्रोस्पेक्ट करना, अंत, अंतर, इंट्रोस्पेक्ट करना, अंतर की, अंदर की तरफ देखना मतलब अपने अंदर कोई कमी कमी खामी निकालना, इंट्रोस्पेक्ट करना, ठीक है। Very cautious, circumspect, heedful, careful, watchful, on one's guard, guarded, mindful, distrustful, mistrustful, doubtful, dubious, sceptical, hesitant, reluctant, disclined, disinclined, loath, averse, shy, nervous, apprehensive, uneasy, afraid, ठीक है। He did not paid heed to my words, heed मतलब ध्यान देना। अपेक्स मतलब शिखर पे, चोटी पर, pinnacle, paramount, tip, pinnacle, paramount, highest point, crest, vertex, culminate करना, apotheosis, peak, pinnacle, summit, zenith हो जाता है, apogee, acme, high point, antonym nadir, trough, bottom, ठीक है। हुडविंक, ड्यूप, किसी को गल, ह्यूडविंक, डूप, गल मतलब होता है धोखा देना, छलना, ठीक है। Deceive, trick, dupe, outwit, befool, delude, cheat, take in, bluff, hoax, mislead, misguide, lead on, defraud, double cross, swindle, gull, finagle, get the better of, lead someone on the garden path, lead the pull the fast one, put one, pull one on, over on, take for a ride, pull the wool over somebody's eyes, throw dust in somebody's eyes, take the cleaners, take to the cleaners, ये सारे मतलब होता है धोखा देना। आंसर मतलब रिप्लाई करना, परमिएट मतलब इस तरफ से उस तरफ जाना या परवेड करना, फैलने के अर्थ में आ जाता है, डिफ्यूज होता है सिनोनिम इसका, ठीक है। एक्ज्यूड मतलब होता है मॉइस्चर या खुशबू का निकलना, एकदम से करके निकलना, वो एक्ज्यूड है, ठीक है। Pervade, spread through, fill through, perfuse, penetrate, percolate, extend through, disseminate, impregnate, inform, infiltrate, ठीक है। अरोमा, फ्रेगनेंस, आपका स्टिंक में मैंने आपको डिफरेंस बता दिया। Irrevocable which can not be reversed, ठीक है। Irreversible, unrectifiable, irremediable, irreparable, unrepairable, unalterable, unchangeable, immutable, absolute, permanent, lasting, ठीक है। इररेमेडिएबल, ये सारे वर्ड्स हमने पढ़े। इग्नोरेबल मतलब अनवर्दी होता है, इग मतलब नॉट, नोवल मतलब जो आ, बहुत ही योग्य है। सैलिएंट मतलब most noticeable features, dishonourable, unworthy, base, shameful, contemptible, despicable, shabby, abject, sordid, degraded, corrupt, mean, wrong, improper, discreditable. Innocent मतलब भोला भाला, गाइल मतलब जो आपका विदाउट गाइल मतलब जो डिसीट होना, ठगना किसी को एक तरीके से। कनिंग दिमाग है, craftiness, craft, artfulness, artifice, canniness, ingenuity, slyness, deviousness, duplicity, deception, deceit, double minded, chicanery, fraud, skullduggery, treachery, wile, subterfuge, ये भी इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जा चुका है, सटरफ्यूज मतलब धोखा देना, ठीक है। रिक्वेस्ट मतलब प्ली हो जाता है, request, appeal, entreaty, petition, solicitation, solicitation, supplication, invocation, ये सिनोनिम हो जाते हैं। मडी मतलब बहुत ही गंदा संदा, डर्टी, मर्की, Mucky, murky, muddy, slimy, uncleany, unclean, foul, squalid, sordid, shabby, sleazy, nasty, soiled, obscene, indecent, dirty, rude, improper, corrupt, coarse and earthly, ribald, risque, licentious, vile, depraved, offensive. Futile मतलब व्यर्थ हो जाता है आपका, fruitless, pointless, useless, worthless, ineffectual, vain, pointless, inefficacious, unavailing, unsuccessful, thought, thwarted, unproductive. Barren, morose down का मोरोन हो जाता है, sullen, gloomy, surly, sour, gloomy, unsmiling, unhumorous, uncommunicative, taciturn, unresponsible, reticent, saccharine, pessimistic, unlugubrious, unhumoured, ये सब इल ह्यूमर्ड हो जाता है। विविड मतलब जो आपके दिमाग में बहुत ही क्लियर पिक्चर केर दे, bright, bright coloured, evocative, realistic, true to colours, faithful, authentic, clear coloured, rich, dramatic, picturesque, lively, stimulating, fans, fascinating, आपका सिंटिलेटिंग, मेमोरेबल, अनफॉरगेटेबल। डिस्टेंट मतलब दूर का आपका, फार अवे, फार साइटेड मतलब जो दूर का देख ले, बहुत ही फ्यूचरिस्टिक है, फोर साइटेड है, डिसर्निंग है, जुडिशियस है, श्रू है, परसिपेंट है, प्रोविडेंट है, फोर फोर आर्म्ड है, पॉलिटिक है, कैनी, कॉशियस, सगैशियस, विजनरी, जुडिशियस, बहुत ही अच्छे से डिसीजन ले रहा है। मायोपिक संकीर्ण विचारधारा वाला, शॉर्ट साइटेड है, अनक्रिएटिव, अनएडवेंचरस, नैरो माइंडेड है, बिगट है, पैरोकियल है, प्रोविंशियल हो जाएगा। Eccentric, peculiar, strange, queer, strange, peculiar, weird, bizarre, off center, outlastic, freakish, extraordinary, idiosyncratic, capricious, whimsical, ठीक है, अनकन्वेंशनल, अनकॉमन, अबनॉर्मल, अवांट गार्डन, नया करने वाला आर्टिस्ट का ग्रुप, चाइड, परवे, sorry, scold, scold, chastise, upbraid, uh, berate, castigate, lambast, rebuke, reprimand, reprove, reproach, admonish, remonstrate, lecture, criticize, censure, call to account, take to task, pull, uh, pull up, go on at, read someone the right, right at, uh, haul over the coals, give someone a piece of one's mind, give someone an ear off, give someone telling off, dress down, give, give someone a dressing down, give someone an earful, give someone a roasting, give someone a talking to, give someone a rocket, give someone a rollicking, wrap over the knuckles, slap over someone's wrist, let someone have it, send someone away with a flea in their ear, ear, ball at, so help someone, send, give someone help और डाउन ऑन। नॉलेज का सिनोनिम हो जाता है हमारा विजडम, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स हमने आज के video में सीखे, ठीक है। जितनी मैंने चीज़ें कराई हैं, हमने नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो 71 ही किए, बट इन, अ, 5-6 वीडियोस में आपने कुछ नहीं तो कुछ नहीं 500 वर्ड्स आप लोगों ने सीख लिए होंगे, ठीक है। तो कोशिश ये है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स याद कराया जा सके। सारे सिनोनिम्स को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, आप इनका नोट्स बनाते जाइए। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड कर रहे हैं तो वहाँ से कर लीजिए, खुद से लिख रहे हैं तो वैसे कर लीजिए, रिवीजन करते जाइए, क्योंकि सारे प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन हैं और जितने भी क्वेश्चन थे इनमें से ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं था जो पहले आया ना हो, सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए थे। तो इसका मतलब है कि इनके आसपास चीज़ें पूछी जा सकती हैं और इनके आसपास जितना भी पूछा जा सकता है मैंने सब करा दिया है। अगर एक वर्ड के तीन मीनिंग है तो तीनों सिनोनिम्स मैंने आपको करा दिए हैं, सो that आपको एग्जाम में चीज़ें रिमाइंड हो जाएं जब पूछी जाएं, ठीक है। तो ये करिए। साथ ही साथ मैंने जो आपको तरीके बताए हैं, अगले video में हम लोग जो टीयर टू में पूछे गए हैं उनका क्वेश्चन करेंगे, एंटोनिम्स के क्वेश्चन करेंगे, तो वीडियोस अभी कंटिन्यू रहेंगे, उसकी चिंता मत करिए आप, ठीक है। आ, आ, इसके अलावा आपसे मैंने ये भी कहा है कि आप चाहें तो एसपी बख्शी या फिर नीतू सिंह में जो आपके जो वर्ड्स दिए हैं वो आप याद कर लीजिए एक बार से। इसके अलावा शुभम सर ने टेलीग्राम चैनल पर या फिर आपको ऐप पर भी पीडीएफ्स में जो हाल के 18 से 22 तक जितने भी सिनोनिम या एंटोनिम या वन वर्ड पूछे गए उनका कंपाइलेशन दे दिया है, तो वो आप जरूर याद कर लीजिए। 18 से 22 तक उतना भी याद कर लोगे उससे भी हो जाएगा। साथ ही साथ मैं इन वीडियोस से जब आपको उसको सप्लीमेंट करा दूंगा ना, तो एक वर्ड के जितने भी सिनोनिम हो सकते हैं मैं वो करवा दे रहा हूं आपको, तो उसके आसपास जितना भी पूछा जा सकता है एग्जामिनर जितना भी पूछ पाएगा सब आपको video में मिल जाएगा, ठीक है। तो इतना करते चलिए, ठीक है। साथ ही साथ एक काम और करते चलो यार, न्यूज़पेपर रीड करते चलो, सो that जो मैं पढ़ा रहा हूं उसका आपको प्रैक्टिकल दिखता रहे, ठीक है। नहीं तो यहाँ से भूलने के बाद फिर अगले साल पता लगा video देख रहे हो तभी पता लगेगा, नहीं, न्यूज़पेपर में पढ़ते रहो, रीड करते रहो, सो that exam में कुछ भी आसपास का मिलेगा तो आपकी प्रिविजन होता रहेगा, आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। इतने तीन काम ये जरूर करते चलिए, ठीक है। इसके अलावा अगर आप हमारे video कोर्सेज में एनरोल करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो वो कर लीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो कर लीजिए। ये ऑफिसर्स बैच है, अगर आप मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके चारों सब्जेक्ट की कंप्लीट प्रिपरेशन चाहते हो with PDF everything, Telegram group भी हम बनाते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में हम आ, सर भी लाइव आते रहते हैं, मैं भी लाइव आता रहता हूँ समय समय पर, जिसके थ्रू आप हमसे कनेक्टेड रह सकते हैं। कोई भी चीज़ आपको बात करनी है वो चीज़ें रह सकती हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। शुभम सर भी कनेक्टेड रहते हैं, बाकी सारे टीचर्स अवेलेबल रहते हैं, इनसे आप बात कर सकते हैं। If you want to learn GS in English, if your mode of communication is English, if you're from a non-Hindi speaking state where you cannot understand Hindi well, then you can join this batch. In this particular batch, GS is completely explained in English, so you can join this batch. Other than that, if you want to learn GS in Hindi, जैसा कि ये video रिकॉर्ड किया गया है, तो आप GS के लिए इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस बैच में ज्वाइन कर सकते हैं, द्रोणाचार्य बैच 2.0। इसमें मैथ्स और रीजनिंग आपको एक साथ मिल जाता है, रिकॉर्डेड वीडियोस मिलते हैं, क्लास नोट पीडीएफ मिलता है, प्रैक्टिस सेशन इंग्लिश हिंदी में मिलता है, मोबाइल प्लस डेस्कटॉप डेस्कटॉप दोनों तरीके से एक्सेस कर सकते हैं, पीडीएफ आपको प्रैक्टिस के लिए मिलती रहती है। इसी प्रकार if your language of communication is English, not English but not Hindi, then you can enroll in this batch. In this particular batch, you, uh, uh, this is also again the recorded batch, live doubt clearing sessions हम ले लेते हैं। इसके अलावा ग्रामर, vocab, कॉम्प्रिहेंशन सारी चीजें आपको इस बैच में मिल जाती हैं। इस बैच को आप हिंदी में भी एनरोल कर सकते हैं। तो ग्रामर, vocab, कॉम्प्रिहेंशन तीनों ही पार्ट इसमें पूरी तरीके से कवर्ड हैं, प्रैक्टिस सेशंस भी अपलोडेड हैं, रिकॉर्डेड बैच है जिससे कि आप इसे जल्दी देख सकें, ज़्यादा समय वेस्ट ना हो और जो ज़रूरत है वो देख सकें। लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस हम लोग टेलीग्राम ग्रुप्स में ले लेते हैं, जिसके थ्रू आपसे बात हो जाती है, डिटेल्ड कॉन्सेप्ट क्लियर है, सब कुछ इसमें आपको मिल जाता है। तो कंप्लीट प्रिपरेशन अगर आप करना चाहते हैं तो इंग्लिश की, तो आप इससे एनरोल कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो वो कर लीजिए। इस वेबसाइट से आप हमारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही साथ पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो ऐप डाउनलोड कीजिए, पेड क्लासेस में जाइए, कंप्लीट इंग्लिश वाला कोर्स खोलिएगा, व्यू डिटेल्स में जाइएगा, दो सेक्शन दिखेंगे, इसमें इंग्लिश पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर vocabulary के नीचे प्रीवियस ईयर vocab करके चैप्टर मिलेगा, वहां से इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो अगले video में हम बात करेंगे एंटोनिम्स की, जो भी हमारे प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उनकी, और ईडियम्स की। सारे वीडियोस आपको इसी प्रकार मिलते रहेंगे, ये क्लासेस अभी कंटिन्यू रहेंगी। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.